आप अपने यूरीन के रंग से अपनी सेहत का हाल भी जान सकते हैं और क्या आपको पता है कि होगवर्क का अविशकार किसने क्यों और कब किया था और क्या आपने कभी एक ऐसी सजा के बारे में सुना है जिसमें कैदी को ना मारा जाता है ना ही किसी तरह की चोट पहुशाई अमेरिका में एक ऐसा समुदाय रहता है जिसमें शादी से पहले लड़के को अपनी मरदानगी का सबूत देना होता है इसके लिए उसे 120 वाल्ड का बिजली जटका खाना पड़ता है और अगर लड़का जटका सहन नहीं कर पाता तो उसे नामर्द माना जाता है यह है दुनिया का सबसे छोटा आर्टिफिशल हार्ट जिसने एक बच्चे को 13 दिन तक जिवित रखा जब तक कोई डोनर ना मिले यह कोई खोपडी नहीं बलकि एक फूल है जिसे ड्रैगन इसकल फ्लार कहते हैं माना जाता है कि इस फूल में कई शक्तिया पाई जाती है और कुछ मानिता के अनुसार इस पौधिय को घर में लगाने से बुरी शक्तिया दूर होती है जिस वेक्टी ने होमवर्क का विशकार किया वो एक इटैलियन टीचर था उसका नाम रोबेट रो नेवलिस था उन्होंने 1905 में अपने चातरों के लिए पनिश्मेंट के रूप में होमवर्क का विशकार किया आपको जानकर हैरानी होगी कि यदि अंतरिक्ष से कोई सेटलाइट आपके घर पर गिरता है तो अंतरिक्ष द्वारा बनाए गए कानून के अनुसार उस देश के सरकार द्वारा आपको 74 कलोल रूपए का मौावजा दिया जाएगा इस मानिता के अनुसार अडर कोई वेक्टी अपने कमरे में पंखें चालू करकर सो जाता है तो उसकी मिर्तियू भी हो सकती है साउथ कोरियन लोगों की इस मानिता को ध्यान में रखकर वहां के पंखों में टर्न ओफ टाइमर लगे होते हैं जिसके वज़ा से ये किसी वेक्टी के सो जाने पर पंखें अपने आप बंध हो जाते हैं वाइट रूम टॉर्चर दुम्या का सबसे खतरनाक टॉर्चर है जिसमें कैदी के कपड़े कमरे की दिवारे यहां तक की खाने का रंग तक सफेध होता है कई दिनों तक कैदी को एक आवाज भी नहीं सुनाई देती जो उसे पूरी तरह से तोड़ कर रख देता है Fact No.9 क्या आप जानते हैं कि ईशा अमबानी की शादी भारत की सबसे सस्ती शादी हुई थी क्योंकि औस्तन भारत में हर माबाप अपनी बेटी की शादी में चार से पांच साल का इंकम खर्च कर देते हैं लेकिन बुकेश अमबानी ने केवल दो दिन की कमाई का खर्च साले साथ सो अलोल रुपए किया था Fact No.10 अगर आपकी यूरीन का कलर ब्रॉनिश ओरेंज यानि थोड़ा संत्रे के तरह का है तो ये संकेत आपकी नीवर की समस्या को दर्शाता है और अगर आपके यूरीन का कलर डार्क यलो है तो आप जरूरत से कम पानी पी रहे हैं एक स्वस्त वैक्ति को दिन में 2-3 लिटर पानी पीना चाहिए और अगर आपके यूरीन का कलर पीला और थोड़ा फोमी है तो ये सीधा चिताओनी देता है कि आपको खिड्नी की समस्या है और अगर आपके यूरीन का कलर लाइट यलो यानि हलका पीला है तो आपका स्वस्त बिलकुल नॉर्मल है एक स्वस्त व्यक्ति के पिशाब का pH value 4.5 से लेकर 8.5 तक होता है क्या आपको पता है ऐसी कौन सी चीज है जो हमें G1 में दो बार free बिलती है लेकिन तीसरी बार नहीं इसका जवाब आप कमेंट में बताएं